नमस्कार दोस्तों, योटुब चैनल में आप सभी का सवागत है आज हम आपके साथ इस वीडियो के मादम से जानकारी सेर करेंगे कि आप पंजाब स्टेट से हर्याना के अंदर अपनी गाड़ी की आर्सी किस परकार ओनलाइन ट्रांसपर करवा सकते हैं आपको इस वीडियो के मादम से कंप्लेट जानकारी मिलेगी कि यहाँ पे आपको कौन-कौन से जरूरी डोकुमेंट जाईए और आप किस परकार ओनलाइन आर्सी ट्रांसपर करवा सकते हैं आर्सी ट्रांसपर करवाते समय आपको कुछ फोरम की भी आव सकता पड़ती हैं तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक की मदद से फोरम भी डाउनलोड कर सकते हैं आप वीडियो के लाच तक बने रहें आपको कम्प्लिट वीडियो देखने के बाद आप खुद ही अपने मुबाइल से ओलाइन आर्सी ट्रांसपर करवा सकते हैं और आपको ज्यादा आर्टियो के चकर भी नहीं लगाने पड़ेंगे यह दिया आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रही हैं तो आप चैनल को जूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ओन कर ले ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको नोटिपकेशन के द्वारा बड़ी असानी से मिल सके इसके लिए सबसे पहले आपने गुगल में वाहन परिवहन.gov.in ये जो वेबसाइट है इसको उपन कर लेना है जैसे ही आप यहाँ पर एंटर करते हैं आपके सामने पहले नंबर पर परिवहन सेवा ये वेबसाइट आ जाती है तो आपने इस वेबसाइट को उपन कर लेना है जैसे ही आप इस वेबसाइट को उपन करते हैं आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाता है आपने इसको निचे सक्रोल कर लेना है और वाइकल रेटेशन के ओप्षन पर आपने क्लिक करना है इसके बाद आपने यहाँ पे Select State Name आपने यहाँ पे अपना State का जो Name है वो Select कर लेना है जैसे कि हम यहाँ पे अग्जम्पल के तोर पे हरियाना Select कर लेते हैं Enter Ratation Number आपने यहाँ पे अपने गाड़ी का जो Number है वो Enter कर देना है जैसे कि हम आपको उधारण के तोर पर HR 49C4470 किसी भी गाड़ी का Number है वो Enter कर देते हैं उसके बाद आपने यहाँ पे RTOP Select कर लेना है जैसे कि हमने यहाँ पे हिसार HR20 जो RTOP जो हमने Select कर लिया है उसके बाद आपने Proceed की Option पर कलिक करना है उसके बाद दुबारा पिर आपने Proceed की Option पर कलिक करना है इसके बाद आपको यहाँ पे Apply for Transfer of Ownership, Change of Address, Hypothication, Addition, Continuation, Termination, Duplicate RC यह जो Option आपको दिखाई दे रहा है आपने इस Option पर कलिक करना है और यदि आपने आपकी गाड़ी का Tax Pay करना है तो आप यहाँ पे Pay Your Tax की Option पर भी कलिक कर सकते हैं यदि आपने Duplicate Fitness Certificate बनवाना है तो आप इस Option पर कलिक कर सकते हैं लेकिन हम आपको यहाँ पे आपकी गाड़ी की RC ट्रांसपर करना सिखा रहे हैं तो हम यहाँ पर Apply for Transfer of University की Option पर कलिक करेंगे जैसे ही आप यहाँ पर कलिक करते हैं आपके सामने ऐसा Interface आ जाता है Vehicle Rejection Number आपको यहाँ पे अपने गाड़ी का Rejection Number डालना है जैसे कि HR 49C 4470 हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं उसके बाद आपने चेसी नमबर एंटर करना है और आपका चेसी नमबर का आखरी के जो पांच करेक्टर है वहीं आपने एंटर करने है जैसे कि हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं 24921 उसके बाद आपने Verify Detail की Option पर कलिक कर देना है यहाँ पर कलिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाता है Using Mobile OTP और Using Aadhar तो आपने यहाँ पर Using Mobile OTP की Option पर कलिक करना है तो आपके सामने यहाँ पर एक Mobile Number आईगा जिसके लाच्ट के जो हम कहें वो 73 पिचातर है उसके बाद आपने Generate OTP की Option पर कलिक करना है तो आप देखेंगे कि यह जो Mobile Number है इसके उपर एक SMS चला जाता है OTP चला जाएगा आपने इस OTP को यहाँ पर Enter कर देना है Enter OTP वाड़े Option में जैसे कि हम यहाँ पर OTP Enter कर देते है उसके बाद आपने Submit की Option पर कलिक कर देना है आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके सामने काफी Option आ जाते है Transfer of Ownership, Termination of Hypothication, Duplicate RC तो हम यहाँ पर आपकी गाड़ी की RC को ट्रांसपर करना चिका रहे हैं तो Transfer of Ownership के कोलम पर हम यहाँ पर कलिक करेंगे उसके बाद जैसे ही आप इसको नीचे सक्रोल करते हो तो आप यहाँ पर देखोगे कि Transfer Buyer Detail यानि कि यहाँ पर Buyer की Detail आ जाती है जो आपकी गाड़ी करीता उसके Detail आती है यहाँ पर परपस दिखाना होता है जैसे कि आपने सबसे पहले नई गाड़ी अपने नाम पर खरीत दी और उसके बाद आप किसी दूसरे मेंबर को गाड़ी दे रहे हैं तो उसका वो Second Owner माना जाएगा Serial Number आपको यहाँ पर लिखना है उसके बाद आपने Ownership Type Ownership Type आपने यहाँ पर Individual सेलेक्ट कर लेना है जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं उसके बाद फादर जो हैजबेंड नेम है उसका खरीतने वाले का आप उसका यहाँ पर फादर या फिर हैजबेंड नेम लिख सकते हैं New Owner Category उसकी Category General है या फिर और कोई Category है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं OBC है, Other है, Physically Handicapped है तो आप उसकी जो Category है वो भी सेलेक्ट कर सकते हैं Sale Amount आप यहाँ पर अपनी गाड़ी की Sale Amount भी लिख सकते हैं उसके बाद Sale Date कि आपने अपनी गाड़ी को किस तारिक को बेचा है तो आपने यहाँ पर Sale Date को भी लिखना है उसके बाद आगे आप देख रहे हैं New Owner Buyer Mobile Number तो आप गाड़ी खरीदने वाले मालिक का Mobile Number भी यहाँ पर लिख सकते हैं Do you want to retain this registration number for allotment on purchase of new vehicle after transfer of ownership आपने इस option को Yes कर देना है और Add Nominee Detail यदि आप Nominee की detail डालना चाते हैं तो आपने Yes Option पर क्लिक करना है और यदि आप नहीं डालना चाते हैं तो आप No Option पर क्लिक कर सकते हैं Nominee Detail का मतलब है कि आपकी death के बाद आपकी गाड़ी किसके नाम transfer होगी उसको Nominee Detail बोला जाता है उसके बाद आपने यहाँ पर Address Detail डालनी है जैसे की House Number, Street Name कितना है आपका Village कोन सा है, Town City कोन सा है यहाँ पर यह जो Detail है यह गाड़ी के खरीदने वाले मालिक की डाली जाती है ना की बेचने वाले मालिक की उसके बाद आप Landmark, Police Station आप यहाँ पर बता सकते हैं कि आपका Police Station कोन सा लगता है उसके बाद आपका यहाँ पर State लिख रखा है कि आप कोन से State में गाड़ी को transfer कर रही है वो State आपने यहाँ पर Select करना है उसके बाद आपने यहाँ पर District भी Select कर देना है और आप उसका Pin Code भी यहाँ पर आपने लिखना है जैसे आप यह सभी जानकरिया एंटर कर देते हैं उसके बाद यह आपका Permanent Address और Current Address सेम है तो आप इसके सेम एज Current Address के Option पर कलिक करेंगे और आपने यह जो डिटेल है आगे नहीं बढ़नी है क्योंकि आपका Permanent Address और Current जो Address है वो सेम है उसके बाद आपने यहाँ पर Insurance की डिटेल आ जाती है जैसे कि आपकी गाड़ी का जो Insurance जो टाइप है वो थर्ड पार्टी है यह फर्स्ट पार्टी है वो आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है Insurance Company आपकी कौन सी है किस कंपणी से आपने Insurance करवा रखा है उस कंपणी का नाम आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है जैसे ही आप इस Option पर कलिक करते हैं आपके सामने का भी सारी कंपणी आ जाती है तो आप अपने गाड़ी की बिमे में आप अपनी कंपणी देख सकते है कि आप किस कंपणी का यहाँ पर बिमा करवाया हुआ है उसके बाद Policy Number यहाँ पर आटमेटिक चक लेता यदि नहीं चकता तो आप यहाँ पर Policy Number डाल सकते हैं आपके Insurance की जो Date है वो कब से लेकर कब तक Renewal है आप उसकी Date भी बिमे करवाने की Starting Date और Last Date को भी आपने यहाँ पर एंटर कर देना है तो आपने यह जो जानकारी है पूरी की पूरी यहाँ पर इसमें एंटर कर देनी है और आपने ध्यान रखना है कि आप कोई भी जानकारी गलत तरीके से मत डाले आपने बहुत ही सुजबूज की साथ यहाँ पर अच्छे से जानकारी डालनी है उसके बाद यहाँ पर आप फीज पैनल भी देख सकते है Transfer of Ownership यानि कि आपको 500 रुपे Transfer of Ownership की फीज लगेगी और Smart Card फीज यहरी आप Smart Card बनवाते हैं तो आपको यहाँ पर 200 रुपे फीज देनी पड़ेगी इस परकार टोटल जो आपकी फीज है 700 रुपे आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको 700 रुपे यहाँ पर फीज देनी पड़ेगी Save as Drop Last में आपने फीज कटवाने के बाद Save as Drop option पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपकी जो फीज है वो कट हो जाती है आप Google पे से, Phone पे से, ATM कार्ड से, David कार्ड से, Credit कार्ड से आप किसी भी माद्यम से यहाँ पर आप एमट कर सकते हैं उसके बाद आपको एक Application Number मिल जाता है आप उस Application Number की मदद से RTO Office में विजिट करने का जो दिन है आप उसको Select करते हैं जिस दिन भी आप भरी होते हैं उसी दिन का Time आप Book कर सकते हैं और जो भी आप Time यहाँ पे दिन यहाँ पर Book करेंगे उसी दिन आपको हम आप भी आपको Document बताएंगे वो सभी Document लेके आपने अपने RTO Office में जाना है वहन की RCA ट्रांसपर करते समय लगने वाले जरूरी Document की अब हम बात कर लेते हैं Forum Number 29 और Forum Number 30 आपको इस Forum की जूर्द पढ़ती है आप यह Forum Court से या पिर आप Photo State की दुकान से भी इस Forum को ले सकते हैं या पिर आप इस Forum को Website की मदद से Google से भी डाउनलोड कर सकते हैं और आपने इस Forum को अच्छे से भर लेना है गाड़ी की RC आपकी गाड़ी की Original RC की आपको यहाँ पर जोर्द परती है गाड़ी का Insurance और आपको यहाँ पर एक Valid Insurance की जोर्द परती है यह दिया आपकी गाड़ी का Insurance वैलिड नहीं है तो आप यहाँ पर अपना Valid Insurance बनवा सकते हैं यहाँ पर Expire Insurance काम नहीं करेगा और PUC Certificate यानि कि आपकी गाड़ी का Pollution Certificate भी आपको यहाँ पर चाहिएगा तो आप उसको भी बनवा सकते हैं गाड़ी का जो चेसी नमबर है उसको आपने Pencil की मदद से उस Paper के उपर Print कर लेना है कोई भी A4 Plain Paper आप ले सकते हैं उस Paper के उपर आप Pencil की मदद से आपकी गाड़ी का जो चेसी नमबर हुआ आपने Print कर लेना है Pen Card गाड़ी बेचने और खरिदने वाले दोनों पार्टे का जो Pen Card आपको यहाँ पर जूरुत पड़ती है यदि आपके पास Pen Card नहीं है तो आप फारम नमबर साथ भी बरके दे सकते हैं गाड़ी खरिदने वाले का अधार कार्ड आपको यहाँ पर चाहिएगा और गाड़ी खरिदने वाले Candidate की आपको यहाँ पर एक रंगी पासपोर्ट साइज पोटो की विजूरुत पड़ती है तो आप इन डोकुमेंट का जरूर ध्यान रखे और गाड़ी खरिदने वाले का जनम पर्मान पत्र जनम पर्मान पत्र के तोर पर आप यहाँ पर अपना दार कार्ड, मारक सीट या फिर आप कोई भी डेट अब बर्थ का परूप दे सकते हैं और यदि आप इस गाड़ी को अपने ही राजे में ट्रांसपर करवा रही हैं तो आपको अनोसी की जरूरत नहीं पड़ती और यदि आप इस गाड़ी को एक सटेट से दूसरे स्टेट के अंदर ट्रांसपर करवाते हैं तो आपको पहले वाड़े स्टेट से NOC लेनी पड़ती है और आपको यहाँ पे NOC की पज़रूरत पढ़ेगी NOC लेने के लिए आप हमारी नेक्स्ट आने वाले वीडियो को ज़रूर देखे कि आप अपने स्टेट से अपने गाड़ी की NOC किस परकार निकलवा सकते हैं हम आपको वाँ पे उस वीडियो के माद़म से आपके साथ जानकारी सेर कर देंगे और उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो आपको यदि एक स्टेट से दुसरे स्टेट में गाड़ी की आर्सी ट्रांसपर करवानी है तो आपको NOC की जरूत पड़ेगी एन्य था सेम स्टेट में गाड़ी को ट्रांसपर करवाते समय आपको NOC की जरूत नहीं पड़ेगी अब हम बात कर लेते हैं रोड टेक्स की कि आपको कितना टेक्स पे करना पड़ेगा यदि आप दिल्ली से हरियाना में या पिर दिल्ली से किसी भी अधर स्टेट में गाड़ी को ट्रांसपर करवाते हैं तो आपको रोड टेक्स पे करना पड़ेगा यदि आप अपने ही स्टेट से अपने ही स्टेट में गाड़ी ट्रांसपर करवाते हैं सेम स्टेट में तो आपको रोड टेक्स पे नहीं करना पड़ेगा इस बात का भी आप लोग ध्यान रखे तो आपको कितना टेक्स पे करने पड़ेगा इसकी जानकारी आप आर्टी ओपिस से ले सकते हैं और यदि आप भी किसी साथी के मन में गाड़ी की आर्चे ट्रांसपर करवाते समय कोई भी किसी भी परकार का सवाल या जवाब आपके मन में रह गया है तो आप अपना सवाल हम से कलियर कर सकते हैं वीडियो में कुमेंट के मादम से आप अपना सवाल लिख दें, हम आपके सवाल का तुरंती रिपलाई करेंगे, और हमारे दोरा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, लाइक, सेर और कुमेंट के मादम से जरूर बताए, धन्यवाद, जैहिन, जैबाद.